शारुप खान की फिल्म रईज अगले साल 26 जनवरी को रिलीज होगी और इसका तीधा मुकाब्ला रुतिक रोशन की फिल्म काबिल से होगा जो पहले से ही इस तारीक को फिल्म रिलीज करने की खोशना कर चुके हैं रुतिक की इस फिल्म का तीजर तुरंत चारी हो गया है और एक तरह से रुतिक ने शारुप खेमे तक खबर पहुचा दी है कि वे जंग के लिए तयार हैं और पीछे नहीं हटने वाले बॉलिवुट के खबर्चियों का कहना है कि रईस शायद ही 26 जनवरे 2017 को प्रदर्शित हो पाए शारुप किसी भी तरह की तकराहट नहीं चाहते हैं और बेस सुरक्षित तारीक की तलाश में है